नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
आज के इस वीडियो में हम मुगल काल के दौरान बनाए गए आर्किटेक्चर्स के बारे में समझेंगे। हम देखेंगे कि अलग-अलग मुगल शासकों ने कौन-कौन से नए फीचर्स ऐड किए थे आर्किटेक्चर में। इसके साथ ही साथ अलग-अलग शासकों द्वारा बनवाए गए आर्किटेक्चर्स के एग्जाम्पल भी देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में इस पूरे टॉपिक को कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है write features of Mughal architecture with examples. Mughal स्थापत्य की विशेषताओं को उदाहरण सहित लिखिए। हम बताएंगे कि मुगल काल के दौरान बेहतरीन वास्तुकला का निर्माण किया गया था और विभिन्न मुगल शासकों के अधीन मुगल वास्तुकला जो बनवाई गई थी वो इस प्रकार है। तो क्रोनोलॉजी से हम चलते जाएंगे और हम एक एक करके सबको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे बाबर की। बाबर का टाइम पीरियड काफ़ी छोटा था, उन्होंने काफ़ी कम समय के लिए शासन किया था। उसके बावजूद उन्होंने वास्तुकला की नई शैली को प्रेरित किया। उनका प्रसिद्ध निर्माण पानीपत और रोहिलखंड में बनवाई गई उनके द्वारा मस्जिद देखने को मिलती हैं। फिर आते हैं हुमायूं। तो हुमायूं अपने शासन को स्थापित करने के लिए काफ़ी ज़्यादा जंगों में बिजी हुआ करते थे, तो उनके पास आर्किटेक्चर में इन्वेस्ट करने के लिए इतना टाइम नहीं था। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने दीन पनाह नाम के एक शहर की नींव रखी, तो ये उनके द्वारा बनवाया हुआ आर्किटेक्चर था। फिर आता है शेर शाह का टाइम पीरियड। शेर शाह ने किलाए कुन्हा मस्जिद, जीटी रोड और अपने खुद का मकबरा बनवाया था सासाराम में। फिर आता है अकबर का शासनकाल। 1556 में अकबर सिंहासन पर बैठे और उसी के साथ मुगल कला का स्वर्ण काल शुरू हो गया था। अकबर ने लाल बलुआ पत्थर और ट्यूडर मेहराब यानी चार केंद्रीय मेहराब का उपयोग करके स्ट्रक्चर्स बनवाने शुरू किए थे। तो जो इनका कंस्ट्रक्शन मटेरियल हुआ करता था वो था लाल बलुआ पत्थर और स्ट्रक्चर में एक फीचर ऐड हुआ था जो कि था फोर सेंटर्ड आर्क यानी ट्यूडर आर्क जिसको बोलते थे। और इन्होंने उद्यान में यानी गार्डनिंग में चार बाग शैली को भी ऐड किया था। तो पिछले वीडियो में हम मुगल आर्किटेक्चर और इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर की विशेषताएं देख चुके हैं, उसमें हमने चार बाग शैली को देखा था। और अकबर की बनवाए हुए प्रसिद्ध वास्तुकला या इनके बनवाए हुए फेमस आर्किटेक्चर्स कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहला आता है आगरा का किला। आगरा का किला अकबर द्वारा बनवाया हुआ पहला आर्किटेक्चर था और उसके बाद शाहजहां के शासनकाल में इस किले के अंदर और सा-, कई सारे स्ट्रक्चर्स बनवाए गए थे। और इस किले के अंदर जो स्ट्रक्चर्स बनवाए गए थे शाहजहां द्वारा वो हैं मोती मस्जिद, दीवाने आम, दीवाने खास और शीश महल। ये चार फेमस स्ट्रक्चर्स आगरा के किले के अंदर बनवाए थे शाहजहां ने।
फिर उसके बाद दूसरा है फतेहपुर सीकरी। अकबर ने फतेहपुर सीकरी में को अपनी नई राजधानी बनाया और इस शहर में जो उन्होंने इमारतें बनवाई, उसमें हिंदू और फारसी शैलियों का मिश्रण देखने को मिलता है। और इस शहर के अंदर और कई सारे स्ट्रक्चर्स हैं, जो कि हैं बुलंद दरवाज़ा, पंच महल, जोधा भाई का महल, सलीम चिश्ती का मकबरा और इबादत खाना। फिर वृंदावन में गोविंद देव का मंदिर भी अकबर ने बनवाया था। अकबर के बाद आता है जहांगीर का शासनकाल। जहांगीर के शासनकाल में चित्रकला यानी पेंटिंग्स अपने पीक पर थी और आर्किटेक्चर में थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिलता है। जब हमने पेंटिंग का चैप्टर पढ़ा था तो हमने देखा था कि जहांगीर के टाइम में पेंटिंग्स अपने पीक पर पहुँच गई थी, उन्होंने पोर्ट्रेट बनवाने शुरू करे थे, उन्होंने पोर्टफोलियो की शुरुआत करी थी। तो ये सब जहांगीर के टाइम से हुआ था। और इस टाइम पे हमें थोड़ा सा डिक्लाइन आर्किटेक्चर में देखने को मिलता है, लेकिन उन्होंने उसके बावजूद कई सारे आर्किटेक्चर्स बनवाए थे जिनमें से कुछ फेमस इस प्रकार हैं। सबसे पहले सिकंदर में अकबर का मकबरा बनवाया था उन्होंने, लाहौर में उन्होंने खुद का मकबरा बनवाया था यानी जहांगीर का मकबरा, कश्मीर में उन्होंने शालीमार बाग बनवाया था और लाहौर में मोती महल भी बनवाया था। फिर हम देखेंगे कि जहांगीर की वाइफ थी, पत्नी थी नूरजहां, और उन्होंने भी कई सारे आर्किटेक्चर्स बनवाए थे और उसमें से सबसे फेमस एक देखने को मिलता है एतमादुल्ला का मकबरा। एतमादुल्ला नूरजहां के पिता थे और उन्होंने अपने पिता का मकबरा बनवाया था। और इस टाइम पीरियड में, जहांगीर के टाइम पीरियड में हम देख सकते हैं कि सफ़ेद संगमरमर का यूज़ होना शुरू हो गया था। अकबर के टाइम पीरियड में हमें रेड सैंड स्टोन देखने को मिलता है, फिर जैसे जहांगीर का टाइम पीरियड आता है हमें सफ़ेद संगमरमर का उपयोग देखने को मिलता है और पिएट्रा ड्यूरा टेक्निक का इस्तेमाल इसी टाइम से किया जाने लगा था। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था पिएट्रा ड्यूरा टेक्निक। पिछले वीडियो में हमने देखा था पिएट्रा ड्यूरा टेक्निक में हम दीवार पे पाते हैं कि नग लगाए करते थे और नग, दीवार पे स्टोन्स हुआ करते थे रंग बिरंगे, तो वो पिएट्रा ड्यूरा टेक्निक शुरू की गई थी जहांगीर के टाइम पीरियड से ही। इसके बाद शाहजहाँ का हम आर्किटेक्चर डिस्कस करें, शाहजहाँ के द्वारा बनवाया है। उससे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि स्टडी फॉर civil services के पेड ग्रुप्स स्टार्ट हैं। नीचे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट करके इन पेड ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इन सारे वीडियोस की पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगी। इसके साथ ही साथ आपको बाकी सारी पीडीएफ्स प्रोवाइड करके सारा सिलेबस कवर किया जाएगा। वन टू वन गाइडेंस मिलेगी, आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी, आपके आंसर्स को रिव्यू भी किया जाएगा, आपकी प्रिपरेशन बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करें। उसके बाद आता है मुगल काल का जो आर्किटेक्चर था वो एकदम पीक पर पहुँच गया था शाहजहाँ के टाइम पीरियड में। शाहजहाँ के शासनकाल के दौरान मुगल वास्तुकला अपने चरम पर थी और इसके फेमस एग्जाम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है ताजमहल, जो कि वर्ल्ड फेमस एग्जाम्पल है, सेवन वंडर्स में से है। और ताजमहल में जाली वर्क हमें बहुत अच्छा सा देखने को मिलता है। जब हमने कल इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर के फीचर्स देखे थे तो हमने देखा था कि इस्लामिक आर्किटेक्चर में हमें जाली वर्क देखने को मिलता है, जो कि दिखाता है कि इस्लाम में लाइट का कितना महत्व है। तो वो जाली वर्क हमें देखने को मिलता है ताजमहल में, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। उसके बाद रेड फोर्ट दिल्ली का यानी लाल किला, दिल्ली की जामा मस्जिद, शालीमार बाग लाहौर। तो देखिए शालीमार बाग जो कश्मीर का था उसको जहांगीर ने बनवाया था और शालीमार बाग लाहौर का शाहजहां ने बनवाया था। फिर शाहजहानाबाद शहर, उसके बाद मयूर सिंहासन यानी पीकॉक थ्रोन। फिर आता है लास्ट में औरंगज़ेब और मोहम्मद आज़म शाह का टाइम पीरियड। तो इस टाइम पर शाहजहां के बाद से आर्किटेक्चर काफ़ी डिक्लाइन होना शुरू हो गया था और स्पेशली औरंगज़ेब के टाइम पे हमें कोई भी ऐसा प्रोमिनेंट आर्किटेक्चर देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि उन्होंने कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई थी, उनका कोई इंटरेस्ट नहीं था आर्किटेक्चर डेवलपमेंट में और वास्तुकला में काफ़ी गिरावट आ गई थी औरंगज़ेब के टाइम पे। फिर मोहम्मद आज़म शाह आते हैं और ये ही लास्ट रूलर थे मुगल एम्पायर के, जिन्होंने कुछ थोड़े बहुत कंस्ट्रक्शन कराया था। उसके बाद तो फिर ईस्ट इंडिया कंपनी ही आ जाती है। तो उन्होंने बनवाया था जीनत महल। जीनत महल अपनी वाइफ के लिए बनवाया था मोहम्मद आज़म शाह ने, और बीवी का मकबरा बनवाया था उन्होंने अपनी माँ बेगम राबिया दुरान की याद में। फिर मोहम्मद आज़म शाह अंतिम मुगल शासक थे जिन्होंने निर्माण कार्य कराया था। तो आपको याद रखना है, जीनत महल उनकी वाइफ के लिए था और बीवी का मकबरा उनकी मदर के लिए था। उनकी मदर बेगम रुबिया दुरान जो कि औरंगज़ेब की वाइफ हुआ करती थी, उनकी याद में था। इसी के साथ हमारा मुगल आर्किटेक्चर कंप्लीट हो गया है और आधा हमारा मेडिवल आर्किटेक्चर कंप्लीट हो चुका है। बस दो पॉइंट मेडिवल आर्किटेक्चर में बचे हैं, एक सिख आर्किटेक्चर और एक राजपूत आर्किटेक्चर, जिसे हम नेक्स्ट वीडियो में पोर्टुगीज़ और फ्रेंच आर्किटेक्चर्स के साथ मिला के डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि ये दो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, इनके लिए एक पूरी अलग से वीडियो नहीं बनाई जा सकती। तो चार ऐसे आर्किटेक्चर्स हैं जिन्हें हम एक सेपरेट वीडियो में कवर कर लेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.